नमस्कार दोस्तों, झारखंड मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। झारखंड के विभिन्न इलाकों पर अगले 24 घंटों के दौरान गर्मी से राहत तो कई जगहों पर अच्छी बरसात देखने को मिलेगी और भारी बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। अगर आप भी दोस्तों जो है खूंटी, जामताड़ा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, हजारीबाग, गुमला, गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, धनबाद, देवघर, बोकारो, चतरा, सिमडेगा, खरसावां, सरायकेला, साहिबगंज, रांची, रामगढ़, पलामू सहित और पाकुड़ सहित अगर किसी भी जिले में रहते हैं पूरे झारखंड में तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप झारखंड के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप दोस्तों झारखंड में कहां पर रहते हैं, कमेंट करके हमें जरूर बताना। तो दोस्तों मौसम विभाग की माने तो झारखंड के विभिन्न इलाकों पर तेज गर्मी से राहत तो कई जगहों पर तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली है। इसी बीच वज्रपात के साथ हल्की तो कई जगहों पर तेज बरसात हुई है। और मौसम विभाग की ताजा जानकारी के मुताबिक रांची, खूंटी, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, दुमका, जामताड़ा, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गुमला, सिमडेगा में तेज हवाओं के साथ बारिश भी हुई है। और बोकारो जिले में रात में गर्म देखने को मिला, वहीं मेदिनीनगर में सबसे गर्म रहा। यहाँ दूसरे दिन दोस्तों अधिकतम तापमान 45 डिग्री के पार दर्ज किया गया है। और झारखंड में पिछले कुछ दिनों से मौसम में इसी तरह से जो है स्थिति बनी हुई है। पश्चिमी दिशा से गर्म हवाओं का बहाव होने से पलामू प्रमंडल के जिले और मेदिनीनगर, गढ़वा, चतरा, लातेहार और इसके आसपास के क्षेत्रों में निचले स्तर पर गर्मी ज्यादा है, जिसके कारण आम जन लोगों को काफी उमस भरी गर्मी महसूस की जा रही है। वहीं बंगाल की खाड़ी से नम हवाओं का बहाव होने से उत्तर पूर्वी भाग में काफी ज्यादा जगहों पर मध्यम भाग में आसमान से गरजने वाले बादल बन रहे हैं और जिसकी वजह से दोस्तों तेज हवा का बहाव हो रहा है। इसी के साथ ही वज्रपात, मेघ गर्जन और हल्की से मध्यम बरसात हो सकती है। वहीं दोस्तों झारखंड में अगले चार दिनों के दौरान देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज सहित आसपास के जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होगी और अगले छह से सात दिनों के बाद जो है राज्य में कहीं कहीं पर हल्की से मध्यम दर्जे की बरसात हो सकती है। वहीं अगले 24 घंटों के दौरान भारी मौसम में बदलाव देखा जाएगा और आज रात तक दोस्तों जो है आंधी चलने के अनुमान जताए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आज रात तक देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में कहीं कहीं पर गर्जना के साथ वज्रपात होने की आशंका है और आज जो है तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इन जिलों में हवाएं चलेगी। और साथ में दोस्तों अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के बाद जो है पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा में कहीं कहीं पर लू चल सकती है और भारी गर्मी के कारण थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो लोहरदगा में पूरे सात दिनों तक भारी बादलों की वजह देखने को मिल सकती है और यहाँ पर अच्छी बात यह है कि चालीस के ऊपर तापमान नहीं जाएगा। लातेहार में दोस्तों चालीस के ऊपर तापमान है, बयालीस के करीब तापमान जाएगा और रात के समय सत्ताईस अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा। पूरे एक सप्ताह के दौरान भारी बादल छाए रहेंगे। कोडरमा में पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस इकतालीस के करीब तापमान जाएगा और भारी बादलों की वजह रहेगी। खूंटी की बात की जाए तो तेज हवाएं चल रही है और यहाँ पर सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, चालीस तक तापमान जा सकता है और रात के करीब जो है पच्चीस से सत्ताईस के करीब तापमान रहेगा। वहीं जामताड़ा में दोस्तों चार दिन के बाद थोड़ी बहुत बारिश की संभावना है और आने वाले गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार को छिटपुट के साथ थोड़ी बारिश हो सकती है, जिसमें शुक्रवार को बारिश कम और बादल ज्यादा छाए रहेंगे। साथ में हजारीबाग में पूरे एक सप्ताह तक बादलों की वजह काफी अधिक रहेगी। गुमला में पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस के नीचे तापमान रहेगा और बादल छाए रहेंगे। गोड्डा में चार दिन बादलों की वजह और उसके बाद काफी छिटपुट बरसात होने की संभावना है। गिरिडीह में बादलों की वजह काफी अधिक रहेगी पूरे एक सप्ताह के दौरान और उसके बाद छिटपुट बरसात हो सकती है। गढ़वा में पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस चवालीस के करीब तापमान जाएगा। पूर्वी सिंहभूम में आने वाले गुरुवार को छिटपुट बरसात हो सकती है। दुमका में आने वाले गुरुवार को छिटपुट वर्षा हो सकती है और धनबाद में बादल छाएंगे। देवघर में गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार को छिटपुट बरसात की संभावना है। बोकारो में भारी बादल और गर्मी पड़ रही है। चतरा में पूरे एक सप्ताह तक भारी गर्मी का प्रकोप है। सिमडेगा में गर्मी है। खरसावां में बादल छाए हैं, तेज हवाएं चल रही है। साहिबगंज में भारी बादलों की आवाजाही। रांची में तेज हवाओं के साथ चालीस के नीचे तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। रामगढ़ में पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस, इकतालीस, बयालीस के करीब तापमान जाएगा। पलामू में भारी गर्मी के साथ तैंतालीस के करीब तापमान जा सकता है और पाकुड़ में चार दिन के बाद भारी बादलों की वजह के साथ छिटपुट बरसात होगी। तो ये था पूरे झारखंड का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।